हेलो गाइस, सब्सक्राइब करिए Rashmi vlog YouTube channel, bell icon press करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हलवाई लोग चमचम कैसे बनाते हैं। आप देख सकते हो कितनी स्वीट प्यारी सी और यम्मी सी चमचम बन करके रेडी हुई है और इसे बनाने का सीक्रेट आप आज इस वीडियो में देख सकते हैं कि किन चीज़ों से ये बनाई जाती है। बहुत फास्ट बन जाती है, एकदम सिंपल टिप्स है। तो अगर आप भी बनाना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। यहाँ पे लिया है 20 से 30 लीटर लगभग दूध और इसको बॉयलर में डाल दिया है बॉईल होने के लिए। जैसे ही दूध में एक उबाल आता है तो इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं दूसरे बर्तन के अंदर। तो सबसे पहली प्रोसेस एक ही है, सिंपल है, दूध को बॉईल करना है और बॉईल होने के बाद आप इसको छन्ना प्रिपेयर करना है। तो दूध अच्छे से बॉईल हो चुका है और इसको ट्रांसफ़र भी कर लिया है। और अब इसके अंदर डालेंगे जो पहले से छन्ना तैयार करते हैं ना, उसका पानी। छन्ना तैयार किया हुआ जो पानी होता है उसी से छन्ना प्रिपेयर करेंगे। तो दो मिनट के लगभग दूध को ठंडा कर लिया और बस इसके बाद में अब ये पानी डालेंगे छन्ने वाला। तो आप देख सकते हो यह छन्ने का पानी। तो इसको थोड़ा-थोड़ा करके लगभग पाँच लीटर के लगभग इसके अंदर पानी डालेंगे तो ये जो सारा दूध है फट करके तैयार हो जाएगा। और धीरे-धीरे आप देख सकते हैं डाल रहे हैं ताकि जो वो छन्ना प्रिपेयर हो वो एकदम से सॉफ्ट छन्ना प्रिपेयर हो। तो ये भी आप देख सकते हो छन्ना फटना स्टार्ट हो गया है। अभी भी दूध पूरी तरह से नहीं फटा है तो थोड़ा सा पानी इसके अंदर और डाल देंगे। बस यही छन्ने के पानी से जो दूध फटता है, जो छन्ना प्रिपेयर होता है ना, वो छन्ना सॉफ्ट होता है। और हम जो नींबू से करते हैं उसको भी अगर धीरे-धीरे इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल करके छन्ना तैयार करते हैं तो वो छन्ना सॉफ्ट होता है। उसके बाद इसके अंदर नॉर्मल पानी डाल करके इसको थोड़ा ठंडा कर लेते हैं ताकि इसके अंदर की जो थोड़ी छन्ने के पानी की जो खटाई होती है ना वो भी निकल जाती है और ये थोड़ा ठंडा हो जाता है ताकि इसको छानने में कोई दिक्कत नहीं आती है। अब इसको एक जो मलमल का कपड़ा होता है ना, सफ़ेद मलमल के कपड़े में छान लिया है और छानने के बाद ठंडे पानी में इसको डिप किया। आप देख सकते हो ठंडे पानी, ये जो पानी था ना नॉर्मल ठंडा पानी था और उसके अंदर इस तरह से डिप करने से इसके अंदर की जो खटाई होती है ना वो निकल जाती है। उसके बाद में इसको इस तरह से दबा दबा करके और फिर सारा पानी जो है निकाल देते हैं। सारा पानी दबा करके निकालने के बाद और छन्ने को थोड़ों से हाथों से मसल करके चिकना कर लेते हैं। यहाँ पे कोई ऐसा नहीं है कि छन्ने को आपको बांध करके रखना है। अगर बांध करके रख देते हैं तो छन्ना हार्ड हो जाता है, ठंडा हो जाता है और वो अच्छी तरह से उसको बेला नहीं जाता है। तो आप देख सकते हो छन्ने का पानी बस दबा दिया, डायरेक्टली इसको बर्तन में निकाल लिया है और इसके बाद में इसकी जो है ना चमचम बनाई जाएगी।
तो ये छन्ना हल्का गर्म है, एकदम जैसे हल्का गुनगुना गर्म होता है ना पानी, उसी तरह से हल्का गुनगुना है। उसी टाइम पे अगर इसको मसल करके चिकना कर देते तो दूसरे दो मिनट लगते हैं और एकदम से चिकना और सॉफ्ट छन्ना तैयार हो जाता है। उसके बाद में इसकी लोई तोड़ते हैं और फिर इस तरह से चमचम का शेप बना लेते हैं। तो बस इसी तरह से सारी चमचम यानी ढेर सारी चमचम तैयार करेंगे। और इसी बीच हम चलते हैं अभी चाशनी की तरफ, देख लेते हैं कि जो चाशनी है वो कैसे प्रिपेयर होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चमचम जो है सारी बन कर के रेडी हो गई है। तो चलिए अब देख लेते हैं चाशनी किस प्रकार से प्रिपेयर होगी इसके लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पानी बॉईल हो रहा है और इस पानी के अंदर डाल देंगे, ये लगभग पचास लीटर पानी है और इसके अंदर ये देख सकते हैं आप शुगर, तो ये शुगर डालेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पे डालेंगे ये पचास के जी शुगर और अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे। पहले शुगर को पानी के अंदर अच्छे से मिक्स करना है, यानी जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती है ना तब तक इसको चलाते हुए पूरा मेल्ट करेंगे। और जब शुगर मेल्ट हो जाएगी तो इस पानी के चाशनी के ऊपर से जो मेल होता है ना वो निकालेंगे और उसके बाद चाशनी को दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। आधी चाशनी को निकाल देंगे चिपचिपी चाशनी को, और आधी चाशनी उसके अंदर उसको थोड़ा सा और चिपचिपा बनाएंगे। तो आप देख सकते हो शुगर जो अच्छे से मेल्ट हो रही है, अभी चाशनी बन रही है। और चाशनी की इसी प्रोसेस में बस एक प्रोसेस होती है, इसमें थोड़ा सा दूध डाल करके, पहले थोड़ा सा दूध डाला, उसके ऊपर इस, जब इस तरह से मेल आता है तो उसको निकाल देते हैं। तो ये चाशनी की सिर्फ एक ही प्रोसेस होती है। इसमें थोड़ा सा आप दूध डालिए और जैसे इसके ऊपर इस तरह से मेल आ जाए तो चाशनी क्लियर हो जाती है। इससे जो मिठाई बनेगी वो वाइट बनेगी। अब आप देख सकते हो ये चिपचिपी चाशनी है। आधी चाशनी को एक बड़े बर्तन में निकाल दिया और आधी को इसके अंदर रखा है। अब चमचम बिल्कुल से रेडी है तो सारे चमचम को उसके अंदर डिप कर देंगे, एक साथ में चाशनी के अंदर डाल देंगे और उसे बॉईल करेंगे। तो देख सकते हो चमचम जो है चाशनी के अंदर डाल दी है और ये अच्छे से इसके अंदर बॉईल आ रहा है। अब ये झाग कैसे आ रहे हैं, इसके लिए यहाँ पे डाला जाता है रीठे का पानी। रीठे के पानी से इसके अंदर बबल्स आते रहते हैं और फ्लेम जो है बिल्कुल हाई फ्लेम पे इसको पकाया जाता है। अब आप देख सकते हो आपको शायद थोड़ी चमचम दिखाई दे रही होगी और बीच-बीच में डालेंगे नॉर्मल पानी। तो लगभग 10 मिनट पकाने के बाद थोड़ा पानी डाल देते हैं इसके अंदर। और अब आप देखिए 10 मिनट के बाद चमचम का साइज कैसे हो गया है।
बहुत ही अच्छे से पक करके तैयार हो रही है और इसी तरह से ये लगभग दस मिनट तक और पकाएंगे और बीच में इसके अंदर पानी डाल देते हैं। नॉर्मल सादा पानी जब लगता है कि चाशनी गाढ़ी हो गई तो इसके अंदर नॉर्मल सादा पानी जो होता है वो डाल देते हैं। लगभग दो लीटर पानी डाल देते हैं, दो से तीन बार में थोड़ा थोड़ा करके। इससे चाशनी थोड़ी सी पतली हो जाती है और चमचम बहुत अच्छे से पक करके रेडी हो जाती है। तो अब आप देख सकते हो चमचम अच्छे से पक चुकी है। तो गैस का फ्लेम बंद करके उसको जो चाशनी निकाली हुई है ना उस बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये है चमचम की रेसिपी। इसे ठंडा होने देंगे बिल्कुल, जब तक ये ठंडी नहीं होगी तब तक इसे यूज नहीं करते हैं। ठंडा होने के बाद इसे यूज करते हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.